Good morning all of you. बच्चों, अभी तक हमने ये पेपर आपको सॉल्व करवाया, ठीक है? तो अब आपने इसी तरह से प्रैक्टिस करनी है पेपर को सॉल्व करने की। तो सबसे पहले आज मैं आपको बता देती हूँ कि ये क्वेश्चनों के आंसर क्या हैं और आपने इनमें क्या लिखे हुए हैं। तो जैसे इसमें देखिए ग्रामर का जो पोर्शन है उसको डिस्कस कर लेते हैं पहले। इसमें पहला क्वेश्चन है, हर्षिता बहुत विनम्र है और सर्वत्र सम्मान प्राप्त करती है। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया है कि रचना के आधार पर इसमें कौन सा वाक्य भेद है। अब आपके पास ऑप्शन आएँगे। इस समय आपका जो ये पेपर होगा ऑब्जेक्टिव होगा, तो इसमें आप ये ना समझे कि बहुत इजी होगा। ठीक है, ऑब्जेक्टिव में अगर आपने सही आंसर लिखा है तो आपको मार्क्स मिलेंगे, अगर गलत है तो वो पूरा जीरो हो जाएगा। तो इसलिए आपको बहुत ध्यान से जब आपको लगे कि ये सही है तो उसको लिखिए। तो इसमें हमने, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि हर्षिता बहुत विनम्र है और सर्वत्र सम्मान पाती है, तो इसमें कौन सा वाक्य है? तो आपने ये देखना है कि इसमें कौन सा वाक्य है। जब मैंने आपको पहले बताया था कि जहाँ पर और लग जाता है वहाँ पर मिश्र वाक्य होता है। ठीक है, जो दो वाक्य अपने आप में पूर्ण होते हैं और उन दो वाक्यों को जो शब्द और जोड़ता है उसे संयुक्त वाक्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में मिश्र वाक्य है। अब ये चार ऑप्शन दिए हैं, आपने इसमें से ये छांटना है कि इसमें आ, मिश्र वाक्य कौन सा है। अब क्या बताया गया था आपको कि मिश्र वाक्य क्या होते हैं? जो अपने आप में पूर्ण नहीं होते। इसमें भी संयुक्त वाक्य की तरह दो वाक्य होते हैं, लेकिन जो पहला वाक्य है वह दूसरे वाक्य पर आश्रित रहता है। जो विद्यार्थी परिश्रमी होता है वह अवश्य सफल होता है। ठीक है, सबसे पहला था मैंने एक वृद्ध की सहायता की, ये मिश्र वाक्य का उदाहरण नहीं है। सेकंड वाला, जो विद्यार्थी परिश्रमी होता है, अब इसके बाद क्या है, ये बात अभी अधूरी हुई है, तो जब हम दूसरा वाक्य बोलेंगे तब इसका अर्थ पूर्ण होगा, तो वह अवश्य सफल होता है। तो इसमें जो है मिश्र वाक्य का उदाहरण सेकंड वाला है।
प्रयस बाज़ार गया और वहाँ से सेब लाया। इसमें संयुक्त वाक्य, इसे संयुक्त वाक्य बनाना है। सेम वही प्रोसीजर है। प्रसर बाज़ार गया और वहाँ से सेब लाया। जो वीर होते हैं, वे रणभूमि में अपना, अपनी वीरता का प्रदर्शन करते हैं। रेखांकित उपवाक्य का भेद है। अब जो वीर होते हैं, ये क्या है? वीर का गुण बताया गया है तो ये विशेषण आश्रित उपवाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें हमें आप बताना है कि सरल वाक्य कौन सा है। तो सरल वाक्य जो बिना रुके कहा जाए, जिसके बीच में ना कौमा हो, ना और आए। तो इसमें आपने छांटना है कि बिना रुके क्या कहा, कौन सा शब्द हो रहा है? प्रातः काल होते ही सूरज की किरणें चमक उठी। तो ये सरल वाक्य है। इस वाक्य में वाच्य लिखिए। वाच्य बताना है हमें, अशोक ने विश्व शांति का संदेश दिया। इसमें कौन सा वाच्य होगा? यह है कर्तृवाच्य। अब अगर किसी वाक्य में वाक्य में से या के द्वारा आता है तो वहाँ पर मिश्र वाक्य या भाव वाक्य होगा। हम इस खुले मैदान में दौड़ सकते हैं। इस वाक्य को भाववाच्य में बदलिए तो हम क्या लिखेंगे? हमसे इस खुले मैदान में दौड़ा जाएगा। सुमन जल्दी नहीं उठती। इस वाक्य में भाववाच्य बताइए। तो फिर वही हो जाएगा, सुमन से जल्दी नहीं उठा जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा भाववाच्य का सही विकल्प नहीं है? अब देखिए, अब कभी कभी हम क्या करते हैं, पेपर क्वेश्चन पढ़ने में जल्दबाजी कर देते हैं कि इनमें से कौन सा भाववाच्य का, कौन सा भाववाच्य है। लेकिन जबकि इसमें पूछा गया है कौन सा भाववाच्य का उदाहरण नहीं है, तो इसमें अब आपने बताना है, इसका सही उत्तर है हमें धोखा दिया जा रहा है, क्योंकि इसमें से या के द्वारा का प्रयोग नहीं किया गया है, तो ये क्या हो जाएगा, भाववाच्य। अब देखिए इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरदास ने सूरसागर की रचना की। अब यहाँ पर सूरदास ने, इसमें हमने इसका पद परिचय देना है। अब पद परिचय कैसे देंगे हम? अब मैंने आपको बताया था इसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, ठीक है, क्रिया विशेषण, इन सब का हमें ध्यान रखना है। तो सूरसागर ने, ये क्या हो गया, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ठीक है, व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गई, एक वचन पुल्लिंग, और कर्ता कारक, ये इसका सही आंसर होगा। हम नित्य घूमने जा वह नित्य घूमने जाता है। अब नित्य का पद परिचय कैसे देंगे? नित्य जो नियम के अनुसार किए गए कार्य, नियम के अनुसार किए गए कार्यों को रीतिवाचक क्रिया कहते हैं। तो इसमें एकदम से समझ आ जाएगा कि ये रीतिवाचक क्रिया है। पुल्लिंग एक वचन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तालाब में कमल खिलते हैं। अब तालाब में कमल खिल रहे हैं, ये क्या है? क्रिया कौन सी हो रही है? सकर्मक क्रिया है, बहुवचन। उसी तरह रंग बिरंगे फूल देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। रेखांकित पद का परिचय। अब रंग बिरंगे जो है फूलों का जो है गुण बताया जा रहा है, तो ये गुणवाचक विशेषण है। दूसरी ओर प्रधानाचार्य ने आपको बुलाया है। अब आपको, ये आपको पुरुषों का ज्ञान होना चाहिए। प्रथम पुरुष में कौन से शब्द होते हैं? जैसे प्रथम पुरुष है या अन्य पुरुष, वह, वे, वे सब। ठीक है। मध्यम पुरुष तुम, तुम दोनों या तुम सब, और उत्तम पुरुष मैं, हम दोनों या हम सब। अब इसमें आप बोला है तो आप में कौन सा पुरुष होगा? मध्यम पुरुष। इसमें स्त्रीलिंग पुल्लिंग दोनों हो सकते हैं और एक वचन है। आप जो है एक सम्मान का सूचक शब्द है, तो इसमें एक वचन होगा कर्म कारक। अब देखिए, अब है रस। इसमें क्वेश्चन पूछा है, भय की अधिकता में किस रस की निष्पत्ति होती है? अर्थात जब भय जागता है, भय की स्थायी भाव जो हमारा जागता है, उसमें कौन सा रस होता है? उसमें होता है भयानक रस। उसी तरह निर्वेद किस रस का स्थायी भाव है? आपको सारे हमने स्थायी भाव कराए हैं, उनके इस, आ, सारे रस करवाए हैं। तो निर्वेद जिसे सुनकर मन में कोई भाव ना जागे, आध्यात्मिक बातें, धर्म, भजन, कीर्तन जैसी बातें सुनने में जो हमारे मन के भाव जागते हैं उन्हें निर्वेद कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्वेद किस रस का? मतलब जिनको सुन के हमारे मन शांत रहे तो वो शांत रस का भाव है। अब देखिए, तनकर भाला यूँ बोल उठा, राणा मुझको विश्राम न दे, मुझको बैरी के हृदय शोभ, तू तनिक मुझे आराम न दे। इसमें कौन सा रस है? अब इसको पढ़ के क्या हमें रोना आ रहा है, या हमारा मन शांत है, या हमें डर लग रहा है, या घृणा उत्पन्न हो रही है? नहीं, इसको पढ़ के हमारे मन में जोश आ रहा है, तो ये वीर रस होगा।
अब क्वेश्चन है कि किस रस को रसराज कहा जाता है? तो मतलब जो रसों का राजा है, जिस रस में खुशी ही खुशी हो तो वो होता है श्रृंगार रस। ठीक है? तो श्रृंगार रस को रसों का राजा कहा जाता है, रसराज। अब इसका लास्ट क्वेश्चन देखिए, विभत्स रस का स्थायी भाव। अब मैंने आपको बताया था विभत्स रस के भाव के दो नाम हैं स्थायी भाव के, एक है घृणा और जुगुप्सा। ये आपने याद रखना है। हो सकता है एग्जामिनर आपको पूछे कि जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है। ठीक है, तो जुगुप्सा वी विभत्स रस, जिस चीज़ को जिस, जिस दृश्य को देखकर हमारे भीतर घृणा उत्पन्न होती है उसे विभत्स कहते हैं। तो विभत्स रस का स्थायी भाव है घृणा। तो बच्चों अब आपने ये जो क्वेश्चन है इनको अपनी नोटबुक में करना है और जो इनके सही ऑप्शन मैंने आपको बताया आपने डायरेक्ट उन्हीं ऑप्शनों को करना है। बस ये आपका होमवर्क है। Thank you.